नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel live agro में। आज कृषि विशेष में बात करेंगे कपास की खेती के बारे में। हमारे किसान साथियों को इसकी खेती करते समय कौन-कौन सी समस्याएं आती है, इनके बारे में आज हम जानेंगे। बात करें कपास बोने से पहले ही हमारे किसान साथियों को ये समस्याएं रहती है कि कौन सी variety का चुनाव किया जाए या कौन सी किस्म का बीज बोया जाए। तो हम ये बताना चाहेंगे चैनल के माध्यम से कि हाइब्रिड या रेसिस्टेंट variety जो कि कीट व रोग के प्रतिरोधी होती है, उस variety का ही हमेशा चुनाव करें। कृषि में रिसर्च के मुताबिक हर जोन में नई नई वेराइटियाँ ईजाद करी गई है। बात करें उत्तरी जोन पंजाब, हरियाणा, यूपी की, तो इन क्षेत्रों में एल एच नौ सौ, एल एच पंद्रह छप्पन, एल डी चार सौ इक्यानवे की खेती अधिक करी जाती है। वहीं राजस्थान में आर एस टी नौ, गंगानगर अगेती और आर एस आठ सौ पिचहत्तर की खेती की जाती है। मध्य भारत में एम पी, गुजरात, महाराष्ट्र में खंडवा दो, खंडवा तीन, विक्रम नामक वेराइटियाँ लगाई जाती है। आजकल अधिकतर किसान बीटी कॉटन लगा रहे हैं। कपास रिसर्च अनुसंधान द्वारा लगभग 250 बीटी कॉटन की वेराइटियाँ तैयार की गई है, जिन्हें विभिन्न क्षेत्रों में बोया जा रहा है। बीटी कपास में दो तरह की जातियाँ होती है, बीजी वन और बीजी टू। यहाँ बीजी का अर्थ है बोलगार्ड, यानी कि डेंडू की सुरक्षा, जो कीट डेंडू बनते समय नुकसान पहुंचाते हैं उनकी सुरक्षा करना। तो बीजी वन में डेंडू छेदक, अमेरिकन डेंडू छेदक, गुलाबी इल्ली का प्रकोप नहीं होता है। वहीं बीजी टू में इन कीटों के साथ साथ जो तंबाकू की इल्ली होती है वो भी नुकसान नहीं पहुंचा पाती है। बात की जाए एक variety की जो कि जवाहर ताप्ती नाम से है, इस variety में रस चूसक कीट नहीं लगते हैं, यानी कि ये उनके प्रतिरोधी होती है। बात करें इसकी बुआई की, तो मई के शुरुआती दिनों में इसकी बुआई करना उचित रहेगा, जिससे कि रस चूसक कीटों का प्रभाव ना हो। तो अच्छी समतल की हुई खेत, अच्छी गोबर मिलाकर खेत को समतल करके कतार से कतार की दूरी 90 सेंटीमीटर व पौध से पौध की दूरी 45 से 50 सेंटीमीटर रखना उचित होगा।
बात करें कपास में उर्वरक की कितनी आवश्यकता होती है तो इसमें नाइट्रोजन साठ से सौ किलोग्राम, फास्फोरस सत्तर किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से देना उचित होगा। ये उर्वरक कम से कम दो से तीन बार में देना फ़ायदेमंद होगा। पहला बुआई के समय, दूसरा निंदाई गुड़ाई करते समय व तीसरा फूल आने के समय देना बहुत फ़ायदेमंद होगा और फसल भी अच्छी बढ़वार करेगी। खरपतवार नियंत्रण के लिए दो से तीन बार अच्छी निंदाई गुड़ाई कर लेना आवश्यक है, क्योंकि ज़्यादा रसायन भी फसल व मिट्टी के लिए नुकसानदायक होता है। अगर चारा अधिक मात्रा में हो जाए तो खरपतवार नाशक दवाइयाँ से नियंत्रित किया जा सकता है। बात करें कपास में मुख्य समस्या की तो कीट व रोग से अधिक नुकसान होता है। शुरुआती अवस्था में हरे मच्छर देखने को मिलते हैं, जो पत्तियों से रस चूसकर पौधे की बढ़वार को रोक देते हैं। पौधे की पत्तियों के नीचे की ओर ये मच्छर देखने को आसानी से मिल जाएँगे और इसका मुख्य लक्षण है पत्तियों का नीचे की ओर मुड़ा होना। इसके नियंत्रण के लिए मई के शुरुआती दिनों में बुआई करना उचित रहेगा, जिससे ये कीट कम नुकसान पहुंचाएगा। या फिर मोनोक्रोटोफॉस या एंडोसल्फान पैंतीस ईसी का घोल बनाकर एक हज़ार लीटर पानी में प्रति हेक्टेयर की दर से छिड़काव कर सकते हैं, या रोग या कीट रोधी वेराइटियों का चुनाव कर सकते हैं, जो वीडियो के शुरुआत में बताई गई थी जवाहर ताप्ती नाम से, या एम सी यू पाँच, एम सी यू नौ वेराइटियाँ भी चुन सकते हैं। बात करें अब उन कीट की जो फूल डेंडू बनते समय नुकसान पहुंचाते हैं। इसमें अमेरिकन डेंडू छेदक, गुलाबी डेंडू छेदक व डेंडू छेदक मुख्य कीट है। इन्हें इल्ली भी कहा जाता है आम भाषा में। ये फूल को काट देती है और डेंडू बनते समय उसे पूरा अंदर से खोखला कर देती है, जिससे उत्पादन में बहुत कमी आती है। इसकी रोकथाम के लिए किसान भाई साइपरमेथ्रिन दस ईसी का छह सौ एम एल या फिर क्यूनालफोस बीस ए एफ का दो लीटर लेकर उसे एक हज़ार लीटर पानी में मिलाकर छिड़काव कर सकते हैं। इन कीटनाशकों के छिड़काव से इनका प्रकोप कम होगा, या फिर बी जी वन या बी जी टू की जो वेराइटियाँ आती है उनका चुनाव करके इन्हें कम किया जा सकता है। कपास की फसल का मुख्य रोग है जड़ गलन रोग। यह रोग देसी व अमेरिकन कपास दोनों में देखने को मिलेगा। इसका कारण है राइजोक्टोनिया नामक फफूंद।
इस रोग के लक्षण है, आमतौर पर यह पहली सिंचाई के बाद पौधों की 35 से 45 दिनों की उम्र में दिखने को मिल जाएगा। जड़ गलन रोग खेत में गोलाकार आकार में दिखाई देता है। प्रभावित पौधे अचानक मुरझाकर धीरे धीरे सूख जाते हैं। ऐसे पौधे हाथ से खींचने पर आसानी से उखड़ जाएंगे। जड़ गलन रोग के कारण पौधों की जड़ों की छाल गलकर अलग हो जाती है। इन जड़ों पर मिट्टी चिपकी रहती है तथा ये नमी युक्त रहती है। ऐसी जड़ों का रंग पीला भी देखने को मिलेगा और ये रोग से प्रभावित पौधे सूखने पर भी पत्तियां इन पर लगी रहती है। इस रोग का नियंत्रण करने के लिए फफूंदनाशक दवाइयों का इस्तेमाल करके इसे नियंत्रित किया जा सकता है। किसान साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। कपास से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न पूछ सकते हैं। जल्द हाजिर होंगे नए वीडियो के साथ। नमस्कार।